नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा डेमन मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको इस वीडियो में मिथुन राशि वाले जातकों का December 2018 का भविष्यफल बताऊँगी। दोस्तों, सूर्य अपनी राशि परिवर्तित कर रहे हैं और मंगल ग्रह भी राशि परिवर्तित कर रहे हैं। सूर्य के राशि परिवर्तन करने से शनि व सूर्य की युति हो रही है। यह युति आपके जीवन के लिए दिसंबर माह में शुभदायक रहेगी या फिर अशुभदायक रहेगी, आपको पूरी किस्मत का साथ मिलेगा, भाग्य का आपको पूरा साथ मिलेगा कि दिसंबर माह भी आपके लिए अशुभ साबित होगा। इस वीडियो में हम पूरी विस्तृत जानकारी जानेंगे। दोस्तों, गोचर में ग्रहों की स्थिति के अनुसार ये राशिफल तैयार किया गया है। तो सबसे पहले मैं गोचर में ग्रहों की स्थिति क्या है आपको क्लियर कर देती हूँ। दोस्तों, शुक्र अपनी स्वयं राशि स्थित है पंचम भाव में आपके, और गुरु ग्रह, बुध ग्रह और सूर्य ग्रह की युति आपके छठे भाव में विराजित है। दोस्तों, सूर्य आपके पंद्रह तारीख तक छठे भाव में रहेंगे और सोलह तारीख को वह छह बज के उन्नीस मिनट शाम को सेवेंथ हाउस में चले जाएंगे। दोस्तों, शनि भी आपके सेवेंथ हाउस में विराजित है और शनि और सूर्य की युति आपके सोलह तारीख के बाद सेवेंथ हाउस में बन रही है। दोस्तों, मंगल आपके नाइन्थ हाउस में विराजित रहेंगे तेईस तारीख को और ग्यारह बज के अट्ठारह मिनट दिन से वह टेंथ हाउस में चले जाएंगे। दोस्तों, राहु आपके सेकंड हाउस में रहेंगे और केतु आपके अष्टम भाव में रहेंगे। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं स्वास्थ्य की दृष्टि से मिथुन राशि वाले जातकों का दिसंबर माह किस तरीके से रहेगा। दोस्तों, छठे भाव में आपके गुरु ग्रह, बुध ग्रह और सूर्य ग्रह की युति हो रही है और अष्टम भाव में केतु विराजित है, तो आपको स्वास्थ्य के प्रति बहुत अधिक सतर्क रहने की आवश्यकता है, अन्यथा आपको उदर रोग विकार हो सकता है, पेट संबंधित परेशानी आपको हो सकती है, किडनी से संबंधित आपको कोई परेशानी हो सकती है दोस्तों। और वाहन भी आपको बहुत अधिक संभल कर चलाना चाहिए दोस्तों, अन्यथा आप दुर्घटना के शिकार हो सकते हैं। इसलिए मैंने पहले ही आपको सतर्क कर दिया है दोस्तों। स्वास्थ्य का आप विशेष रूप से ध्यान रखेंगे, खान पान का विशेष ध्यान रखेंगे और मेडिकल चेकअप करवाते रहेंगे तो यह महीना भी स्वास्थ्य की दृष्टि से आपका अच्छा गुजरेगा। दोस्तों, गोचर में ग्रहों की स्थिति अच्छी नहीं बनी हुई है स्वास्थ्य की दृष्टि से, और आप भी लापरवाही बरतेंगे तो आपका अस्वस्थ होना निश्चित है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं व्यापार व जॉब से रिलेटेड जातकों के लिए यह महीना किस तरीके से रहने वाला है। दोस्तों, जो जातक वाणी के माध्यम से अर्निंग करते हैं, अर्थात वकालत के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, वाणी के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, कंसल्टेंसी का काम करते हैं और जो शिक्षा के माध्यम से अपनी अर्निंग करते हैं, नमस्कार। जो ज़्यादा गवर्नमेंट सेक्टर से जुड़े हुए हैं, जिनका व्यापार गवर्नमेंट सेक्टर से जुड़ा हुआ है, उनको भी बहुत अधिक उतार चढ़ाव का सामना इस महीने करना पड़ सकता है। लेकिन फिर भी अनेक समस्याओं के बाद भी व्यापार में उत्तरोत्तर सफलता आपको मिल सकती है। आप अपने आप पर भरोसा रखें तथा धैर्य रखें, धीरे धीरे परिस्थितियां आपके अनुकूल होने लग जाएगी। दोस्तों, व्यापार में पूंजी का निवेश बहुत ही सोच समझ कर करें, अन्यथा आपको हानियों का सामना करना पड़ सकता है। उद्योग धंधों में मशीनरी पूंजी का अधिकतम उपयोग होगा। धन संबंधी थोड़ी परेशानी आपको इस महीने हो सकती है। घबराए नहीं, अपने आत्मबल को कमजोर ना होने दें।
अपनी मेहनत से अपनी आर्थिक स्थिति को भी मजबूत करने में आप कामयाब होंगे। लेकिन जो जातक शनि ग्रह से रिलेटेड करते, कार्य करते हैं, अर्थात जो प्रॉपर्टी से रिलेटेड कार्य करते हैं, मशीनरी से रिलेटेड कार्य करते हैं, और जो जातक मंगल ग्रह से रिलेटेड कार्य करते हैं, अर्थात डिफेंस से जिनका व्यापार जुड़ा हुआ है, खेलकूद से जिनका व्यापार जुड़ा हुआ है, खेलकूद की से रिलेटेड कोई भी सामान का खरीद करते हैं और बेचते हैं, और जो जातक शुक्र ग्रह से रिलेटेड कार्य करते हैं, अर्थात जो साज सज्जा से रिलेटेड व्यवसाय करते हैं, होटल मैनेजमेंट से जुड़े हुए हैं और जो फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए जातक हैं, उनके लिए महीना बहुत ही अच्छा गुजरने वाला है दोस्तों। उनके पराक्रम में वृद्धि होगी, आत्मविश्वास में उनके वृद्धि होगी और उनका कार्य में भी मन लगेगा। व्यापार में भी वह उन्नतियों को प्राप्त करेंगे दोस्तों। पंद्रह तारीख के बाद उनका बहुत ही अधिक अच्छा समय शुरू होगा दोस्तों। जब शनि व सूर्य की युति उनके सेवेंथ हाउस में होगी तो डेली वेजेस की इनकम में उनकी वृद्धि होगी। व्यापार में उनको बहुत अधिक लाभ की स्थितियां उत्पन्न होगी। जो भी व्यापार में वे धन अर्जित करते हैं उनसा उससे दुगना धन अर्जित वह इस महीने कर पाएंगे दोस्तों। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस महीने आपको बिजनेस के नए नए आइडियाज आएंगे, आपका बुद्धि बल प्रबल होगा और जिससे आपको इस लाभकारी स्थितियां उत्पन्न होगी, आपके बिजनेस को बढ़ाने में, धन लाभ कराने में भी आपके मददगार वह साबित सिद्ध होगी। यदि आप पार्टनरशिप से व्यवसाय करते हैं तो यह समय भी आपके लिए अच्छा साबित सिद्ध हो रहा है। व्यवसाय के लिए आप उन्नति कर सकते हैं, कोई नई डील क्रैक हो सकती है, नए बिजनेस ऑफर भी आपको प्राप्त हो सकते हैं, पार्टनर से भी आपके अच्छे संबंध बने रहेंगे। यदि आप अपने व्यवसाय को बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं, उसके लिए कई कोई नई मशीनरी यदि खरीदना चाहते हैं तो वह आप पंद्रह तारीख से पहले खरीदेंगे तो वह आपके लिए अति शुभदायक सिद्ध होगी, क्योंकि पंद्रह तारीख के बाद मल मास प्रारंभ हो जाएगा तो उस समय आप कोई भी नई मशीनरी पूंजी आप निवेश भी ना करें और नई मशीनरी भी आप अपने व्यवसाय के लिए ना खरीदें तो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। पिता के सहयोग से आप बहुत अधिक ऊंचाइयों को प्राप्त कर सकते हैं, इसलिए यदि आप कोई नया कार्य शुरू करना चाह रहे हैं तो माता और पिता का आशीर्वाद लेना ना भूलें और उनके सहयोग से ही आप कार्य करेंगे तो आप बहुत अधिक ऊंचाइयों को छू सकते हैं दोस्तों। और जो जातक नौकरी पेशा है उनके लिए भी यह समय अच्छा है, जॉब से उनकी अच्छी अर्निंग होगी दोस्तों और उच्च अधिकारियों के सहयोग से उनकी पदोन्नति भी हो सकती है इस महीने। यदि आपकी जॉब छूट गई है तो पुरानी नौकरी वापस मिलने के भी पूरे योग बन रहे हैं और नए जॉब ऑफर भी आपको प्राप्त हो सकते हैं दोस्तों। आपका कार्य स्थल पर मान सम्मान पद प्रतिष्ठा प्राप्त होने के पूरे योग बन रहे हैं दोस्तों। अब मैं बात करती हूँ घर परिवार की दृष्टि से देखा जाए तो दिसंबर माह आपके लिए किस तरीके से रहने वाला है दोस्तों। शनि व सूर्य की युति आपके सप्तम हाउस में बन रही है, जिससे आपके दाम्पत्य जीवन में थोड़ी बहुत कड़वाहट उत्पन्न हो सकती है। हस्बैंड वाइफ के दोनों में से किसी एक का स्वास्थ्य बिगड़ सकता है इस महीने और किसी और की वजह से आपके दोनों के बीच में जो रिश्ते हैं उनमें खटास आ सकती है। गलतफहमी का आप शिकार हो सकते हैं इस महीने और पारिवारिक कलेश भी आपके बढ़ सकता है, क्योंकि केतु भी आपके।
अष्टम भाव में विराजित है और राहु भी आपके सेकंड हाउस में विराजित है, जिससे आपके मानसिक परेशानियों का बढ़ने का पूरा योग बन रहा है। इसलिए आप अपने गुस्से पर कंट्रोल रखें, अपनी वाणी पर संयम रखें और पारिवारिक माहौल आप खुशनुमा बनाने का प्रयास करेंगे तो यह महीना आपके लिए अच्छा गुजरेगा। इसलिए मैंने आपको पहले ही सतर्क कर दिया है, आप अपने जो भी दाम्पत्य जीवन है उसमें किसी और की वजह से खटास उत्पन्न ना होने दे दोस्तों। इस महीने आप धार्मिक प्रवृत्ति के ज़्यादा रहेंगे तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। धर्म कर्म में आपकी रुचि आप बनाए रखेंगे तो यह महीना आपके लिए अच्छा साबित सिद्ध होगा दोस्तों। थोड़ा सा दान पुण्य हमारे जीवन में हमें अवश्य करना चाहिए दोस्तों। धार्मिक यात्राओं का भी योग इस महीने आपके बन रहा है। यदि आप करेंगे तो वह आपके लिए लाभकारी सिद्ध होंगी दोस्तों। और प्रेमी जातकों के लिए महीना थोड़ा मिला जुला परिणाम उनको देने वाला सिद्ध हो रहा है दोस्तों। आप अपने रिश्ते में थोड़ी बहुत कड़वाहट उत्पन्न हो सकती है आपके, इसलिए आप भी थोड़ा सतर्क रहें तो आपके जीवन के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा दोस्तों। और जो अविवाहित जातक है उनको विवाह में अभी थोड़ी और इंतजार करना पड़ेगा दोस्तों, जब तक कि गुरु अपनी राशि परिवर्तित करके सेवेंथ हाउस में नहीं आ जाएंगे तब तक उनके विवाह के योग नहीं बनेंगे। रिश्ता तो तय हो सकता है इस महीने, लेकिन शादी यानी कि मांगलिक सूत्र में वह नहीं बन सकते हैं, क्योंकि गुरु का गोचर आपके छठे भाव में स्थित है और विवाह के लिए गुरु का गोचर होना बहुत अधिक जरूरी है जब तक कि उनकी सातवीं दृष्टि सेवेंथ हाउस में ना पड़े और या फिर वह सेवेंथ हाउस में ही विराजित ना हो। तो यह महीना आपको विवाह के लिए थोड़ा विलंब है अभी दोस्तों। और जो जातक विवाहित है और संतान सुख से विहीन है तो संतान उत्पत्ति के योग पूरे पूरे बन रहे हैं, क्योंकि पंचम भाव में आपके शुक्र विराजित है तो आपके संतान उत्पत्ति के योग बन रहे हैं दोस्तों। यदि आप प्रयास करेंगे तो सफल अवश्य होंगे। अब मैं बात करती हूँ विद्यार्थी वर्ग के लिए महीना किस तरीके से रहने वाला है दोस्तों। शनि व सूर्य की युति बन रही है, जिससे आपका पढ़ाई से मन हट सकता है। व्यर्थ के कार्यों में आपका मन लगेगा। घूमना फिरना अच्छा, सजना संवरना आपको बहुत अधिक अच्छा लगेगा। इस महीने आप घूमना फिरना बहुत अधिक करेंगे, जिससे आपकी पढ़ाई डिस्टर्ब हो सकती है। इसलिए इन चीजों को आप अवॉइड करते हुए अपनी पढ़ाई पर फोकस करेंगे तो आपका बहुत अधिक अच्छा रिजल्ट आप प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि दिसंबर माह के बाद आपके एग्जाम की तैयारी आपको शुरू कर देनी चाहिए। यदि यही समय आपने गवा दिया तो फिर आपके रिजल्ट अच्छा आने की उम्मीद आप नहीं कर सकते हैं। इसलिए मैं आपको पहले से ही आगाह कर रही हूं दोस्तों, आप अपने पढ़ाई पर पूरा फोकस करिए। यदि इस महीने आपका कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम है तो उसमें सिलेक्शन के योग बन रहे हैं। पंद्रह तारीख के बाद तो आपके हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के योग बन रहे हैं। जब सूर्य अपनी राशि परिवर्तित करके आपके सेवेंथ हाउस में विराजित हो जाएंगे तो यदि आप मन लगाकर फोकस करेंगे, मेहनत करेंगे तो अवश्य सक्सेस होंगे और गवर्नमेंट सेक्टर से जुड़ने के भी पूरे पूरे योग बन रहे हैं। आप व्यर्थ में समय ना गवाते हुए अपनी पढ़ाई पर फोकस करेंगे तो आपके जीवन के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा दोस्तों।
ओवरऑल देखा जाए तो मिथुन राशि वाले जातकों के लिए महीना मिला जुला परिणाम देना वाला सिद्ध हो रहा है दोस्तों। आप मिथुन राशि वाले जातक है, लेकिन फिर भी आपके जीवन में कोई शुभ परिणाम आपको नहीं प्राप्त हो रहा है। आप किसी भी समस्या से परेशान है तो उपाय के यदि मैं बताऊं तो आप अपनी राशि अनुसार यदि अचूक मंत्रों का उच्चारण करेंगे, अपने इष्ट देव का नमन करेंगे और अपने लकी कलर्स को फॉलो करेंगे, यह तीन काम भी यदि आपने करना प्रारंभ कर दिए तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट दावे के साथ कह सकती हूँ दोस्तों कि आपको पॉजिटिव रिजल्ट अवश्य मिलेगा दोस्तों। और आप अपने अनुसार राशि रत्न भी धारण कर सकते हैं, लेकिन रत्न धारण करने से पहले आप अपनी कुंडली का विचार अवश्य करवा ले दोस्तों। आप अचूक मंत्र और जो लकी कलर्स होते हैं उनसे रिलेटेड वीडियो आप मेरे चैनल में देखकर जान सकते हैं दोस्तों कौन से वह मंत्र होते हैं। मंत्रों में बहुत अधिक शक्ति होती है दोस्तों, आप इसका पॉजिटिव परिणाम अवश्य प्राप्त करें इनका उच्चारण करके दोस्तों। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे आप लाइक करना ना भूलें और दूसरों के साथ भी इसे शेयर अवश्य करें दोस्तों। और कमेंट्स के द्वारा प्लीज़ मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरा ये वीडियो किस तरीके का लगा, ताकि आने वाला नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए बहुत अधिक बेटर से बेटर ला सकूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक।